Hey everyone, welcome back to my channel. So guys, बहुत लोग का ये क्वेश्चन था कि मैं एक बार ये बता दूँ कि हमें कौन से सेंटर को सबसे पहले प्रेफरेंस देना चाहिए, किस सेंटर को सबसे पहले हमें अपना ऑप्शन बनाना चाहिए। तो सबसे पहले अगर निफ्ट का कोई सेंटर है तो वो है हेडक्वार्टर, यानी कि NIFT Delhi. NIFT Delhi rank one का कॉलेज है, ये सारे निफ्ट का हेडक्वार्टर है, इसलिए निफ्ट दिल्ली आपको अपनी पहली प्रेफरेंस रखनी चाहिए। अगर आपकी रैंक बहुत अच्छी है तो आप ट्राई करो कि आप निफ्ट दिल्ली में एडमिशन ले लो। निफ्ट दिल्ली में एक्सपोज़र भी आपको अच्छा मिलेगा, प्लेसमेंट भी अच्छी होती है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है रैंक वन है तो प्लेसमेंट का भी कुछ कुछ ना कुछ सीन होता है। लेकिन आपके काम पे भी ये चीज़ें डिपेंड करती हैं, अगर आपका काम अच्छा होगा तो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से होंगी। उसके बाद सेकेंड चीज़ है निफ्ट मुंबई। तो जैसा कि निफ्ट दिल्ली मैंने बताया हेडक्वार्टर है, लेकिन निफ्ट मुंबई में आपका पूरा बॉलीवुड और फिल्म सिटी ही है, तो वहाँ पे आपको एक्सपोज़र बहुत अच्छा मिल जाता है। लैक्मे फैशन वीक और ये सारे जो फैशन वीक्स होते हैं, जो बड़े-बड़े डिज़ाइनर्स होते हैं, ये सब वहीं रहते हैं। तो आपको हो सकता है कभी इन लोगों के काम साथ काम करने का भी मौका मिल जाए। तो निफ्ट मुंबई में भी आपको अच्छा खासा एक्सपोज़र मिलता है और अच्छा खासा आपका प्लेसमेंट भी हो जाता है। अगर आप लाइक सबसे पहली बात तो ये कि अगर एक्सपीरियंस अच्छा होगा तो प्लेसमेंट अच्छी होगी, और इन सिटीज़ में आपको एक्सपीरियंस अच्छा मिल सकता है, इस वजह से आपकी प्लेसमेंट भी अच्छी हो सकती है। उसके बाद अब हम थर्ड नंबर पे बात करते हैं तो आपको प्रेफरेंस देना चाहिए निफ्ट बैंगलोर को। निफ्ट बैंगलोर जो है गाइस, ये भी मतलब पहली चीज़ तो ये है कि निफ्ट दिल्ली मुंबई तो अलग चीज़ हो गया, इनका मेट्रो सिटी था, एक्सपोज़र अच्छा था, सब कुछ था। लेकिन निफ्ट बैंगलोर भी जो सिटी है वो भी मेट्रो सिटी है, तो वहाँ पे भी हम अच्छी खासी इंटर्नशिप वगैरह करना चाहें तो कर सकते हैं। आज अगर बैंगलोर में कंपनीज़ बहुत हैं, हम किसी भी कंपनीज़ में भी ज्वाइन कर सकते हैं, इंटर्नशिप्स वगैरह कर सकते हैं, एक्सपोजर कर सकते हैं और अच्छा खासा अपना करियर बना सकते हैं। सबसे बड़ी बात है आपको किसी भी तरीके से निफ्ट के प्लेसमेंट पे डिपेंड ना हो करके अपने आप क्या कर सकते हो यहाँ से इस पे डिपेंड होना है। यानी जिस भी कंपनी में आप इंटर्नशिप करो, जो कुछ करो, वहाँ से प्री प्लेसमेंट ऑफर लेके निकलें आप। उसके बाद third one is fourth one is the NIFT Hyderabad. अब अगर निफ्ट हैदराबाद की बात कर लेते हैं तो निफ्ट हैदराबाद, कोलकाता, ये दोनों ना कभी ऊपर होते हैं कभी नीचे होते हैं। कभी हैदराबाद रैंक फोर पे जाता है, कभी निफ्ट कोलकाता रैंक फोर पे जाता है। तो अभी के लिए हैदराबाद है तो हम हैदराबाद को देखते हैं। हैदराबाद भी गाइस बहुत अच्छा है। हैदराबाद और कोलकाता अगर आप सेम आई से देखोगे कोई इशू नहीं है, दोनों में से आप कोई भी प्रेफर कर सकते हो। निफ्ट हैदराबाद भी अच्छी सिटी है, मेट्रो सिटी है, एक्सपोजर अच्छा है। और सेम चीज़ है कि आपका निफ्ट कोलकाता में भी, निफ्ट कोलकाता का सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आपको रहना सब कुछ इतना, मैं निफ्ट कोलकाता से हूँ, मैं पहले अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ। निफ्ट कोलकाता में आपको रहना खाना सब कुछ बहुत ईजी लगेगा, बहुत ईजीली आप वहाँ पे सेटल डाउन हो सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लाइक दिल्ली, मुंबई में एक बार सोच के वो लगता है कि हाँ कभी रहा नहीं है, पता नहीं कैसा ही माहौल होगा वहाँ का। बट निफ्ट कोलकाता में आपको इन्वायरमेंट में ग्रास इन्वायरमेंट में ग्रास्प करने में बहुत ईजी होगा, बहुत अच्छे से आप इजीली वहाँ पे सेटल डाउन हो सकते हो। एक्सपोजर अच्छा है, कंपनीज भी बहुत हैं, फैक्ट्रीज भी बहुत हैं निफ्ट कोलकाता के आसपास, क्योंकि कोलकाता ही पूरा ट्रेडिंग सिटी है तो वहाँ पे बहुत सारा आपको मिलेगा। देन है हमारा निफ्ट गांधीनगर। गांधीनगर भी बेस्ट कॉलेज है, निफ्ट रैंक फाइव पे है गांधीनगर। गांधीनगर भी बहुत अच्छा है, इसके लिए भी आपको अच्छी रैंक चाहिए होती है। गांधीनगर में भी एक्सपोजर अच्छा है, प्लेसमेंट भी अच्छी हो जाती है। बस हर जगह आप कहीं पे भी पढ़ो, आप निफ्ट पंचकुला में भी पढ़ो, नॉट एन इशू, लेकिन आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसके बाद अब हम बात करते हैं निफ्ट चेन्नई की। तो निफ्ट चेन्नई की जो सबसे मेजर प्रॉब्लम है यार, देखो लाइफ में, मतलब लाइफ क्या बोल रहे हैं, मतलब करियर का चार साल आपको वहाँ रहना है, ठीक है। वहाँ आपको पढ़ाई करनी है, स्टडी करनी है, रहना है चार साल, कम से कम चार साल रहना आपको, अगर आप मास्टर ना करना चाहो तो। उसके बाद वहाँ पे थोड़ा रहने का बहुत दिक्कत होता है, खाना रहना थोड़ा बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हम एक तो अदर स्टेट से होते हैं, अदर जगह से होते हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा सेटल डाउन होने में बहुत टाइम लगता है चेन्नई में। इसलिए लोग कम प्रेफर करते हैं कि चेन्नई का खाना वगैरह सब कुछ बहुत इशू करता है, इस वजह से ये वाला थोड़ा सा लोग कम प्रेफर करते हैं, बट चेन्नई का सेंटर अच्छा है। Then next one is Patna. NIFT Patna भी अच्छा है गाइस। निफ्ट पटना में आपको शायद ये कॉलेज वाले आपको पी सॉरी फ्लैट्स भी प्रोवाइड करवाते हैं गर्ल्स के लिए और बॉयज़ के लिए समथिंग, तो यहाँ पे भी अच्छा है, आप रह सकते हो इजीली। पटना में भी कुछ कुछ कंपनीज हैं, अगर आप लोग चाहें तो एक्सपोजर ले सकते हैं। सबसे बड़ी चीज़ है आपके आपका मन कैसा है। मन अगर आपका करने का है ना, हर जगह आपको एक्सपोजर मिलेगा, ठीक है। तो आपके इंटरेस्ट पे काम होता है। फिर है भुवनेश्वर। भुवनेश्वर को पटना के बाद हम प्रेफरेंस देते हैं, और भुवनेश्वर में भी सेम चीज़ है कि उतना नहीं है बट एक्सपोजर है, और अगर आप करना चाहोगे तो कहीं ना कहीं से एक्सपोजर निकल आएगा। ऐसा भी कर सकते हो, लाइक हर सेमेस्टर बाद एक महीने का बैक ब्रेक होता है कि उसमें आप एक्सपीरियंस कर सको। उस वक्त में आप जाके दूसरी सिटीज़ में भी जाके एक्सपोजर कर सकते हो, दूसरी सिटी में जाके आप इंटर्नशिप कर सकते हो। उसके बाद the next one is Bhopal. Bhubaneswar के बाद हम भोपाल में जा सकते हैं। भोपाल का भी सेम ही कंडीशन है लाइक भुवनेश्वर। अगर आपको लाइक है तो एक्सपोजर यहाँ पे भी है, ऐसा नहीं है, बट बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे नहीं है, इसलिए आप लोग अदर स्टेट में भी जाके इंटर्नशिप्स कर सकते हो और यहाँ पे जो चीज़ें हैं उसको एटलीस्ट एक्सपीरियंस कर सकते हो। देन है हमारा कन्नूर। कन्नूर सेंटर भी इट्स ओके, कोई बहुत वैसा नहीं है। इसका भी सेम सीन है लाइक भुवनेश्वर, भोपाल, कन्नूर, ये सब सेम लेवल पे आते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कोलकाता और हैदराबाद, सेम तरीके से आपका कन्नूर, भोपाल और कांगड़ा, शिलोंग, ये सारा भी एक कैटेगरी में आता है। तो कन्नूर भी सेम चीज़ है। और उसके बाद अब हम जो नेक्स्ट वन पे बात करते हैं that is NIFT Raebareli. ये तो यूपी में ही है, मैं यहीं की हूँ। तो रायबरेली का भी ठीक है। रायबरेली का सेंटर का बहुत सुंदर है, क्लासेस बहुत सुंदर है, बट एक्सपोजर वाली वही प्रॉब्लम है, थोड़ा एक्सपोजर का इशू है इधर भी। बट लाइक जैसे रायबरेली में है, आप लखनऊ में कर सकते हो। तो ये है लखनऊ ज़्यादा दूर नहीं है रायबरेली से, बट आपको एक मंथ के लिए ब्रेक का यूज़ करना पड़ेगा और आपको यहाँ आना पड़ेगा अपनी इंटर्नशिप्स करने के लिए। तो इस तरीके से आपका रायबरेली हो गया। सेम लेवल पे ही आपका फिर शिलोंग है, उसके बाद आपका कांगड़ा है, उसके बाद आपका जोधपुर है, उसके बाद श्रीनगर है और उसके बाद आपका पंचकुला है। तो रायबरेली भी मतलब आफ्टर कन्नूर आप रायबरेली भी रेफ़र कर सकते हो, रायबरेली इसके पहले भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। इसे बता रही हूँ कि पटना के बाद जो भी हैं ये सब आप आगे पीछे हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, सब सेम ही लेवल पे हैं। उसके बाद हमारा ये शिलोंग है। शिलोंग जिसको बहुत ठंडी ठंडी जगह चाहिए वो शिलोंग जा सकता है, जिसको बहुत वादियों से प्यार हो। बाकी शिलोंग का भी मतलब नेचर बहुत अच्छा है, नेचर वाइज काफ़ी अच्छा है शिलोंग। तो अगर किसी को नेचर से बहुत प्यार है तो वो वहाँ पे जा सकता है। देखो पढ़ाई हर जगह सेम होती है, कोई दिक्कत नहीं है, हर जगह आपको पढ़ने को सेम ही चीज़ मिलेगी, हर जगह सेंटर सेम होंगे, स्टडी सेम होगी, बस कुछ फ़र्क होता है तो वो होता है आपका जो एक्सपोजर वाला फ़र्क होता है कि प्लेसमेंट का, प्लेसमेंट भी नहीं, इनके आप बोलोगे इंटर्नशिप्स कहाँ करें, कंपनीज़ कौन सी करें, कौन सी कंपनी में जाएं, यही सब इश्यूज़ होते हैं। बाकी इन सेंटर में भी सब सबके तरीके, ये सेंटर में भी जो आपको निफ्ट दिल्ली में पढ़ाया जाएगा वही आपको निफ्ट पंचकुला में भी पढ़ाया जाएगा। बट द प्रॉब्लम is कि एक्सपोजर की कमी हो जाती है, इसलिए बच्चे मेट्रो सिटीज़ की तरफ भागते हैं। जोधपुर भी अच्छा है, लाइक जोधपुर आपका राजस्थान साइड है, तो उधर में भी मतलब हैंडीक्राफ्ट का तो काफ़ी कुछ एक्सपोज आप कर सकते हो। मतलब है कि हाँ, अगर आप जहाँ भी जा रहे हो हर जगह का कुछ ना कुछ स्पेशल चीज़ होती है, तो कहीं पे भी जाओगे अगर आप उस स्पेशल चीज़ को ढूंढोगे, उस पर काम करोगे तो अच्छा खासा आप कर सकते हो। उसके बाद है जोधपुर के बाद आपका श्रीनगर। यहाँ पे तो कोई जाने से भी डरता है, लोग डरते हैं यहाँ पे जाने से, पेरेंट्स जाने नहीं देते हैं बच्चों को, क्योंकि यहाँ पे सबको लगता है आतंकवादी आ जाएंगे। बट एक चीज़ कॉमन सेंस से सोचो, आतंकवादियों को आनी होती है तो, तो वो यहाँ पे भी आ जाते हैं जहाँ पे हम रह रहे हैं। तालिबान तो यहाँ पे भी आ गए थे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको श्रीनगर और कश्मीर में ही जाने से आपको बस आतंकवादी पकड़ लेंगे, ऐसा नहीं है। और कश्मीर में भी लोग रहते हैं, श्रीनगर में भी लोग रहते हैं। तो हाँ, ये थोड़ा हायर रिस्क है कि बॉर्डर पे है, बट इतना कुछ नहीं है कि आपको कुछ हो जाएगा। वहाँ पे भी बच्चे पढ़ते हैं, श्रीनगर में भी बच्चे जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि वहाँ पे बच्चे नहीं रहते। तो अगर इतना ही रिस्क होता तो उनको सेंटर खोलने की ज़रूरत ही नहीं थी।
अब निफ्ट पंचकूला है तो निफ्ट पंचकूला के लिए तो मैं क्या ही बोलूँ, अभी न्यू है, दो साल पुराना सेंटर है, तो इसके बारे में मुझे उतना इन्फॉर्मेशन नहीं है। पंचकूला सिटी का आप एक्सपोजर देख लो, सिटी कैसी है पंचकूला। अदरवाइज़ पंचकूला का उतना कुछ इन्फॉर्मेशन मेरे पास है नहीं, क्योंकि वहाँ पे ना ही मेरा कोई फ्रेंड है ना ही कुछ। तो ये रही बात कि आपको प्रेफरेंस कैसे कैसे देनी चाहिए। उसके बाद रैंकिंग की बात करते हैं तो ये रैंकिंग वाइज भी था, जो मैंने आपको बताया रैंक वाइज भी था। और I hope so कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, आपको ये चीज़ें समझने में अच्छा लगा हो। बाकी जो भी कंफ्यूजन अब रह गई है वो काउंसलिंग के टाइम में सीट आने पे हो जाएगी। तो I hope so कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करें। Bye bye.